Hello everyone, I welcome you all to Studyniti and this is Success Series by me Smriti, जिसमें हम लोग 60 डेज का कंप्लीट फ्री कोर्स कर रहे हैं of reasoning and quants for both examinations, prelims as well as mains. तो ये हमारा स्केड्यूल है सेशंस का और आज के सेशन के स्केड्यूल के अकॉर्डिंग हम लोग करने वाले हैं radar DI mains. Radar DI prelims हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, अब हम लोग आज मेंस का सेशन करेंगे और यहाँ पे मैंने आपको थर्टीन्थ मई तक सेशंस प्रोवाइड किए हैं। इसका जो फर्दर स्केड्यूल होगा वो मैं आपको आगे अपडेट कर दूंगी। डेली की दो क्लासेस रहेंगी हमारी 11 AM and 9 PM only on this channel. And this is about the PDF course जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी लास्ट में, और जहां से आपको प्रैक्टिस करनी है, जिसको पता है वो कर सकता है, जिसको नहीं पता वो लास्ट तक रुक जाना। तो जैसे मैंने बोला आज हम लोग मेंस का टॉपिक कवर, कवर अप करने वाले हैं रडार डीआई का, मतलब विदाउट अरिथमेटिक जो हमारे रडार डीआई बन सकती है उसका साथ मेंस का कैसा क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर? तो चलो क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको यही बोलूंगी कि आप स्क्रीनशॉट ले लेना। इंग्लिश में तो क्वेश्चन अवेलेबल रहेगा ही, बट हिंदी वाले प्लीज़ ले लेना। ये this is the question in Hindi. इसके आगे भी क्वेश्चन है वो मैं आपको भी डिस्प्ले कर देती हूँ। So this is the further question जिसमें हमें, अ, मैक्सिमम इंफॉर्मेशन दी हुई है कि क्या चीज़ कैसे करनी है। तो लास्ट, अ, सेशन में मुझे काफ़ी स्टूडेंट्स ने कहा था मैम आप ग्राफ थोड़ा सा बड़ा दिखा देना, तो यहाँ पे मैंने आपको ग्राफ पूरा बड़ा डिस्प्ले कर दिया है। और, अ, आप लोग अगर लगे तो प्लीज़ इसका भी पिक्चर लेके रख लो, बिकॉज आगे फिर शायद आपको छोटा दिखे या ना दिखे। यहाँ पे बोला है थ्री कैंडिडेट्स हैं हमारे पास जिन्होंने एक इलेक्शन में परफॉर्म किया डिफरेंट जोन्स में। Voters in zone casted out their votes to see these three different candidates only, and a voter can only vote one, uh, only one candidate. सिर्फ और सिर्फ एक ही वोटर जो है एक ही कैंडिडेट को वोट कर सकता है। जैसे हम लोग नॉर्मली जाते हैं वोट करने के लिए तो हम लोग एक ही वोट डालते हैं ना एक ही कैंडिडेट को, उस तरीके से। जितने टोटल वोटर्स हैं जो जोन के अंदर, only certain voter casted their votes and remaining did not cast. इसने बोला है टोटल वोटर्स में से कुछ ने कास्ट किया और कुछ ने कास्ट नहीं किया, मतलब उन्होंने वोट दिया ही नहीं। Out of total casted votes some were declared invalid. इसमें से कुछ रह गए इनवैलिड और बचे हुए क्या हो गए, वैलिड। हायरार्की आपको समझ में आ रही है, मैंने आपको ये हायरार्की पहले भी बता रखी है। And remaining considered as valid. Votes received by each candidate is valid votes only. जो भी कैंडिडेट को वोट्स मिल रहे हैं, मतलब जो उनको रिसीव हो रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ क्या होंगे, वैलिड वोट्स होंगे।
समझ में आ गई? The graph given below shows the votes received by P as a percent of total valid votes. ये जो P का है मतलब ब्लू वाली लाइन है, जैसे ये 40% दिखा रहा है, तो जोन ए के जो भी वैलिड वोट्स हैं उसका 40% किसको मिला? P को मिला। इसका मतलब ये है। Votes received by Q as percent of total casted votes, और ध्यान से पढ़ना। अब इसने बोला है जैसे Q, Q मतलब क्या हो गया, ऑरेंज वाली लाइन, दिस इज 25, तो A के जो भी कास्टेड वोट्स हैं उसका 25% किसका होगा, Q का। इस तरीके से हर जोन में होगा, मतलब B में भी हम लोग ऐसे ही लेंगे। And votes received by R is a percent of total voters. जैसे R का यहाँ पे दिया हुआ है ग्रीन वाली लाइन, ये वाली, तो R का जो भी परसेंटेज है, मुझे यहाँ पे लगभग लगभग 15 दिख रहा है, बट चलो कोई नहीं, 15 मान लेते हैं। तो A का जितने टोटल वोट्स होंगे उसका 15% वोट्स किसको मिले हैं, R को। और ये जो भी वोट्स इनको मिले हैं ना, ये वैलिड वोट्स रहेंगे, ये ध्यान रखना, ये वैलिड वोट्स रहेंगे, ये आप ध्यान में रखोगे, ठीक है। समझ में आ गई? अब चलें आगे। देखो यहाँ पे क्या बोल रखा है हमें, out of total voters in zone A 20,000 did not cast their votes and out of total casted votes in that zone, मतलब A में 15,000 were declared invalid. देखो जोन A के बारे में उसने क्या बोला है, इसने बोला है यहाँ पे एक हमारे पास टोटल वोट्स होंगे, एक हमारे पास कास्टेड होंगे और एक हमारे पास वैलिड होंगे, एक इनवैलिड होंगे। ये चार ही हैं। अगर कास्टेड पता है तो नॉन कास्टेड हमने, हमें अपने आप पता चल जाएगा। जोन ए में मान लो टोटल वोटर्स हमें नहीं पता कितने, हम मान लेते हैं ए है, उसमें से 20,000 ने वोट कास्ट नहीं किए, नहीं किए मतलब कास्ट कितने हुए, ए माइनस ट्वेंटी थाउजेंड हो गए। यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि डिड नॉट कास्ट, जिन्होंने कास्ट नहीं किए वो कितने हैं हमारे पास, 20,000, तो बचे हुए कौन से हो गए, कास्टेड हो गए। और इस कास्टेड में से, इस कास्टेड में से 15,000 हो गए इनवैलिड, मतलब ए माइनस ट्वेंटी थाउजेंड में से, इसमें से इनवैलिड कितने हो गए, यहाँ लिखते हैं इनवैलिड कितने हो गए, 15,000। समझ में आ गया? तो ये वैलिड को यहाँ से मैं हटा देती हूँ, वेट अ सेकेंड, ये वैलिड को मैं यहाँ से हटा देती हूँ।
तो ये इनवैलिड कितने हो गए? ए माइनस ट्वेंटी थाउजेंड में से फिफ्टीन थाउजेंड इनवैलिड हो गए। आगे देखो क्या बोला हुआ है हमें, 60,000 voters in zone B casted their votes, out of which 20% were declared invalid. 60,000 voters ने अपने कास्ट किए वोट्स। तो अगर मैं बोलूँ जोन बी के बारे में, एक मेरे पास है टोटल, एक मेरे पास है casted, not casted, valid, invalid. Total हमें नहीं पता। उसने क्या बोला है कि 60,000 ने कास्ट किए, मतलब कास्टेड कितने आ गए, 60,000 आ गए। Out of which twenty, twenty percent were declared invalid. अब कास्टेड का ही वैलिड और इनवैलिड डिक्लेयर होना था ना, ये हायरार्की देखो, कास्टेड में से ही वैलिड और इनवैलिड निकलेंगे। तो कास्टेड थे 60,000, उसमें से 20% इनवैलिड हो गए, मतलब इनवैलिड कितने हुए हमारे पास, 20% 12,000, और बचे हुए कितने हो गए, वैलिड हो गए। हम लोग मान लेते हैं इसके टोटल, अ, वोटर्स कौन है, बी है, तो नॉन कास्टेड कितने हो गए, बी माइनस 60,000। क्लियर? आगे देखो, average of total voters in A and B together is 77,500। दोनों के एवरेज, मतलब ए प्लस बी का एवरेज कितना है, 77,500, and votes received by Q in zone A is equal to votes received by R in zone B. सबसे पहले Q in zone A देखो, Q डिनोट हो रहा है ऑरेंज लाइन से, और ऑरेंज लाइन मेरे पास कितनी आ रही है, ये 1 2 3 4 एंड 5, 25% आ रहा है हमारे पास। बड़े वाले ग्राफ से आप खुद देख सकते हो, 25% आ गया किसका, कास्टेड वोट्स का, मतलब ए के जितने कास्टेड वोट्स हैं उसका 25% क्यू को मिला है। कास्टेड हमारे पास कितने हैं, ए माइनस ट्वेंटी थाउजेंड, उसका 25% किसको मिला, क्यू को, और ये किसके बराबर है, जो आर को वोट्स मिले हैं जोन बी में। आर को टोटल वोट्स का परसेंटेज मिला है, बी में हमें ग्रीन लाइन देखनी है, ये 20%, तो आर को कितने मिले हैं, 20% ऑफ बी, क्योंकि उसने किसका लिया, टोटल वोटर्स का। समझ में आ गया? ये 4 को उठा के हम लोग यहाँ पटक देंगे, तो ये क्या बन गया, A minus twenty thousand equals to eighty percent बोल सकते हैं, पॉइंट एट बी। और यहाँ से देखो तो ए प्लस बी कितने के बराबर आ गया, fifteen five, one lakh fifty five thousand के बराबर आ गया। दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके टोटल वोटर्स निकाल सकते हो, करते हैं सॉल्व। ए माइनस ट्वेंटी थाउजेंड, या फिर मैं बोलूं, वेट फॉर अ सेकेंड, A minus one point eight B equals to twenty thousand और इधर से बोलूँ तो ए प्लस बी कितने के बराबर है? फिफ्टीन, एक minute, one lakh fifty five thousand. Solve कर लेते हैं, minus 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 cancel out हो गया। ये कितना हो गया? Minus one point eight B बराबर में कितना आ गया? Minus one lakh thirty five thousand. तो बी कितने के बराबर आ गया? One lakh thirty five thousand divided by nine into ten. That means हमारे पास कितना आ गया? नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन बाय फाइव, फाइव आएगा और फाइव। तो बी के टोटल वोटर्स हमारे पास कितने आ गए? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। बी के टोटल वोटर्स कितने आ गए हमारे पास? Seventy five thousand. तो मतलब ए के टोटल वोटर्स निकाल सकते हैं। अगर ए और बी के one lakh fifty five thousand हैं तो ए के कितने हो जाएंगे? एट्टी थाउजेंड हो गए। एट्टी थाउजेंड हो गए तो ए के टोटल वोटर्स मेरे पास कितने आ गए? एट्टी थाउजेंड। तो ये एट्टी थाउजेंड लिख देते हैं यहाँ पे। उसमें से कास्ट हुए थे, आ, कास्ट कितने हुए थे? Eighty thousand minus twenty thousand, wait for a second, मतलब सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, सिक्सटी थाउजेंड में से अगर फिफ्टीन थाउजेंड इनवैलिड थे तो मेरे पास वैलिड वोट्स कितने आ गए? फोर्टी फाइव थाउजेंड। ये चीज़ मेरी पूरी हो गई। ओके, अब बी का देखो, बी के टोटल वोटर्स हमारे पास कितने आ गए? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। उसमें से कास्ट हुए सिक्सटी थाउजेंड, तो कास्ट कितने नहीं हुए? पंद्रह हज़ार। जोन ए और जोन बी का मैंने पूरा का पूरा जो है आपको यहाँ पे लिख के बता दिया। यहाँ पे मैंने एक टेबल भी बना के रखा हुआ है जिसके अंदर हम लोग ना सारे के सारे वैल्यूज को प्लॉट करेंगे। यहाँ पे हम जोन्स लिख देते हैं, यहाँ पे टोटल वोटर्स, फिर जिन्होंने कास्ट किया है, और फिर जो इसमें से इनवैलिड हो गए, नॉट कास्टेड हम लोग नहीं लिखते क्योंकि एक या तो नॉट कास्टेड लिख लो या कास्टेड लिख लो। फिर हम लोग लिख लेंगे वैलिड वोट्स जो कि किस किस को मिले हैं, पी, क्यू और आर को। ये zone A, B, C, D और ई, हमारे पास, हमारे पास पांच जोन थे। ए का टोटल है एट्टी थाउजेंड, बी का टोटल है सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ए के कास्ट कितने हुए थे यहाँ पे? सिक्सटी थाउजेंड, और बी के कास्ट कितने हुए थे हमारे पास? सिक्सटी थाउजेंड। और ए के इनवैलिड भी यहाँ से उठा लो कितने हैं, wait for a second, fifteen thousand, और बी के इनवैलिड कितने हैं? बारह हजार। ठीक है, वैलिड का हम बाद में देख लेंगे, या फिर हम लोग ना वैलिड ही लिख लेते हैं क्योंकि वैलिड में से हमें, अ, वोट्स आगे कास्ट हुए थे ना, तो यहाँ पे हम लोग इनवैलिड की जगह क्या लिख लेते हैं, वैलिड लिख लेते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
और यहाँ पे जो इनको मिले हैं वो लिख लेते हैं, यहाँ पे वैलिड और यहाँ पे जो इनको रिसीव हुए हैं आउट ऑफ वैलिड। तो इनको वैलिड वोट्स कितने मिले हैं? फिफ्टीन, अ, फोर्टी, फिफ्टीन थाउजेंड इनवैलिड थे और यहाँ से ट्वेल्व थाउजेंड इनवैलिड थे। क्लियर, समझ में आ गई? पी क्यू आर का बाद में देखेंगे, पहले जोन्स का देख लेते हैं। Average of votes received by R in zone A, B and C together is 15,000. A, B और C जोन में आर का कितना था? 15,000. अगर मैं आर की बात करूं ए के अंदर, ग्रीन ग्रीन ए के अंदर मतलब ये हो गया 20, 19, 18, 17, 16, कितना हो गया? 16। एक मिनट, या 15 हुआ, wait for a second, 1 2 3 4 5, 15 हुआ। इसको ध्यान से देखेंगे तो दिस इज 15%। तो आर को 15% मिला टोटल वोट्स का। टोटल वोट्स ए के कितने थे हमारे पास? 80,000। 80,000 का 15% कितना हो गया हमारे पास? फिफ्टीन एट जार, या फिर मैं कहूँ थर्टी फोर जार, कितना हो जाएगा? 12,000। तो आर को कितने वोट्स मिल गए? 12,000 ए के अंदर। अब बी के अंदर भी देख लेते हैं। बी के अंदर हमारे पास ये रहा, तो इसको थोड़ा सा wait for a second clear कर लेते हैं ताकि अच्छे से दिख जाए ये चीज़। देख लेते हैं, ये देखो, ये है 30, 29, 28, 27, 27। यहाँ से देखो तो 20, 21, 22, 23, wait for a second, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27। हम लोग बड़े वाले में ही देख लेते हैं, उसमें ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। थर्टी, ट्वेंटी सेवन परसेंट आ रहा है हमारे पास। अगर 27% आ रहा है तो इसमें से बी को वोट्स कितने मिल गए हमारे पास? अच्छा, हमें ग्रीन लाइन देखनी है ना, ग्रीन लाइन तो 20% है, sorry green line is 20%। तो आर को वोट्स कितने मिल जाएंगे? टोटल वोट्स बी के कितने हैं? 75,000। तो 75,000 का 20% मतलब 1/5 हमारे पास कितना हो जाएगा? 15,000। तो आर को बी में कितने मिल गए? 15,000। उसने बोला है ए, बी और सी तीनों का एवरेज हमारे पास 15,000 है। आर को ए और बी में कितने मिले टोटल? 27,000। ए, ए और बी में टोटल कितने मिले? 27,000। और A plus B plus C का एवरेज कितना है? 15,000। मतलब इसको टोटल ए और बी और सी में कितने मिले?
45,000। ए और बी का हमें पता है 27, तो सी का कितना हो जाएगा? 45,000 minus 27,000 which is equals to 18,000, which is equals to 18,000। ठीक है, अब यहाँ से हम लोग सी के टोटल वोट्स निकाल सकते हैं। देखो कैसे, जोन सी बना देते हैं यहाँ पे। इसमें है मेरे पास टोटल कास्टेड और नॉट कास्टेड, फिर आ जाएगा वैलिड और इनवैलिड। मेरे को पता है जो आर को वोट्स मिले हैं ना 18,000 सी के अंदर, वो किसका परसेंट है? यहाँ से देखो ग्राफ में, वो बोलता है votes receive by R as percent of total votes. C के टोटल वोट्स का परसेंटेज कितना था हमारे पास आर के वोट्स, यहाँ पे देख लेते हैं कितना है, 20%। मतलब सी के 20% वोट्स टोटल वोट्स का कितने के बराबर है, 18,000 के। तो ये कितना हो जाएगा, 9। तो सी के टोटल वोट्स हमारे पास कितने निकल गए, 90,000। इनडायरेक्ट वे से निकाला हमने, टोटल वोट्स मेरे पास आ गए 90,000 सी के। तो यहाँ पे लिख लेते हैं, आगे देखो, votes received by R in zone C is 36% of total valid votes in that zone. R के वोट्स थे 18,000, आर के वोट्स कितने थे 18,000, और ये किसके बराबर है, 36% ऑफ सी के टोटल वैलिड वोट्स। इसको इससे काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 1002। तो सी के टोटल वैलिड वोट्स कितने आ गए हमारे पास, 50,000। कितने आ गए, 50,000। तो इनवैलिड हमारे पास कितने हो गए, 40,000। ओ सॉरी, वैलिड और इनवैलिड पे लगाना था ना, I am so sorry, wait. Valid कितने आ गए, 50,000। क्लियर? कास्टेड अभी हमें नहीं पता। Ratio of total voters in B to that of D is three is to five. B के टोटल वोट्स और डी के टोटल वोट्स का रेशियो कितना है, थ्री इज टू फाइव। अब यहाँ पे हम लोग बनाएंगे अपना जोन डी, इसमें फिर से आ जाएगा टोटल कास्टेड, नॉट कास्टेड, फिर आ जाएगा वैलिड एंड देन इनवैलिड। उसने बोला है बी और डी के टोटल वोट्स का रेशो कितना है, थ्री इज टू फाइव, और मेरे को पता है बी के मेरे पास टोटल वोट्स कितने हैं, 75,000। तो 75,000 3 के बराबर है, कितने से मल्टीप्लाई करोगे, 25,000 से, इसको भी 25 से कर दो तो कितना आ जाएगा, 1,25,000। तो टोटल वोट्स कितने आ गए, 1,25,000।
आगे देखो, and total 50,000 voters in zone D did not cast their votes. 50,000 ने कास्ट नहीं किया, मतलब कास्ट कितनों ने किया होगा? 75,000 ने। समझ में आ गया? आगे देखो, total vote casted to P in zone D is six eighty, sixty eight point seven five percent more than that in zone C. देखो टोटल वोट्स जो हमारे कास्ट हुए हैं पी के अंदर जोन डी में, जोन डी में पी के मतलब हमें लाइन देखनी है ब्लू, ये वाले देख लेते हैं। ये हमारे पास 50 है, 49, 48, 47, 46, 45। पी के वोट्स डी में कितने हैं? 45% ऑफ टोटल वैलिड वोट्स। पी के जोन डी में कितने हैं? 45% ऑफ वैलिड वोट्स ऑफ डी, ठीक है। और ये किससे ज्यादा है? More than that in zone C. C के अंदर भी देखने पड़ेंगे पी के वोट्स, तो दिस इज 30, फिर आ जाएगा 31, 32, 32 पे आ रहा है, दैट मीन्स 32% पे आ रहा है। तो देख लो पी के वोट सी के अंदर है 32% ऑफ टोटल वैलिड वोट्स। सी के टोटल वैलिड वोट्स हमें पता है 50,000 है, इसका 32% मेरे पास कितना आ जाएगा? 18,000। 32% कितना आ जाएगा? 18,000। मतलब सी, अ, मतलब पी को सी जोन के अंदर टोटल वैलिड, अ, वोट्स कितने मिले? 18,000। क्लियर है इतना? ओके, नहीं सोलह, सोलह आएगा ना, सॉरी सोलह आएगा, 16,000 मिलेंगे ना, दिस इज 16,000। आगे देखो, यहाँ पे हमारे पास टोटल वैलिड वोट्स कितने थे? 50,000, और वैलिड में से ही तीनों को बटने थे वोट्स, वैलिड में से ही तीनों को वोट्स बटने थे। मेरे पास यहाँ पे सी में पी के आ चुके हैं 16,000 और, अ, आर के आ चुके हैं 18,000, तो बच कितने गए हमारे पास? 16 और 18 इज 34, 34 इसमें से माइनस करेंगे तो 16, मतलब क्यू के भी वोट्स कितने आ गए सी के अंदर? 16,000, और वैलिड वोट्स मेरे पास कितने थे? 50,000। समझ में आ गई? आगे देखो 16,000 थे, तो यहाँ पे बात क्या चल रही थी कि ये जो डी के अंदर इसको मिले हैं ये 16,000 से 68.75% ज्यादा है। देखो ये जो पी के वोट्स हैं ये किस, अ, कितना परसेंट ज्यादा है? 68.75% ज्यादा है। तो क्या मैं इसको इस तरीके से बोल सकती हूँ कि ये 168.75% किसका है? 16,000 का बोल सकती हूँ। तो देख लो इसको, यहाँ से 25 से जाएगा तो, अ, फाइव हजार, नहीं सिक्स हजार वन फिफ्टी, वन फिफ्टी पे गया, फिर कितना बचा?
वन एटी सेवन, तो सेवन पे चला जाएगा वन सेवेंटी फाइव, तो वन एटी सेवन और वन सेवेंटी फाइव कितना हो गया? वन ट्वेंटी फाइव, बचा कितना? फाइव, ये कितने पे जाएगा? फोर पे, तो ये हो जाएगा फोर थाउजेंड, तो कितना बचेगा? इसको कर देते हैं zero twenty zero three twenty seven. तो हमारे पास पी में डी जोन में कितने वोट्स आ गए? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, तो जोन डी में ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। और अगर मैं पी की बात करूं तो पी को वोट्स कितने मिले हैं? Valid votes, percent of valid votes. यहाँ पे देखो, अगर मैंने यहाँ से देखना है तो मेरे पास पी का कितना परसेंट था? फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ वैलिड था ना, तो फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ वैलिड हमारे पास कितना आ गया? ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो ये फाइव नाइन के टेबल से काट दिया थ्री थाउजेंड, और ये कितने पे जाएगा? छः सौ पे। तो मेरे पास वैलिड वोट्स कितने आ गए? Sixty thousand. Valid votes zone D के कितने आ गए मेरे पास? सिक्सटी थाउजेंड। इतना सबको समझ में आ गया? आगे देखो, तो यहाँ पे भी लिख देते हैं वैलिड सिक्सटी थाउजेंड। कास्ट कितने हुए? सेवेंटी फाइव थाउजेंड, और टोटल कितने थे? One lakh twenty five thousand. ये टेबल तो भर गया। आगे क्या बोल रखा है? Average of total valid votes in all the zones together is forty nine six hundred. Total valid votes का एवरेज कितना है? फोर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड। तो मैं मानती हूँ कि पांचों का एवरेज है फोर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड, तो टोटल कितना होगा? इतना होगा। सम ऑफ कौन से वोट्स? वैलिड वोट्स नहीं, casted votes. Sum of casted votes इतने आ जाएंगे, तो टोटल हमारे पास कितना आ जाएगा? Three forty five eight four twenty four thousand eight, two lakh forty eight thousand. और कास्टेड देख लो सबके, तो यहाँ पे कास्ट हुए हैं सिक्सटी थाउजेंड, यहाँ पे हुए हैं सिक्सटी थाउजेंड और यहाँ पे हुए सेवेंटी फाइव थाउजेंड। मुझे एक का यहाँ पे कास्टेड नहीं पता, वो मैं निकाल लेती हूँ, किसका? सी का। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं, जब मैंने क्यू की बात करी, it is a percent as of casted votes. Q के मेरे पास, अ, जोन सी के अंदर वोट्स कितने थे? सी के अंदर थे सिक्सटीन थाउजेंड। सी के अंदर थे मेरे पास क्यू के सिक्सटीन थाउजेंड। वेट अ सेकेंड, किसका परसेंट था? कास्टेड वोट्स, किसके? सी के। कितना परसेंट था मेरे पास क्यू का? सी के अंदर देख लेते हैं, ये वाला परसेंट, ये कितना? ट्वेंटी परसेंट, मतलब वन बाय फाइव। तो सी के कास्टेड वोट्स हमारे पास कितने आ जाएंगे? एट्टी थाउजेंड आ गए, एट्टी थाउजेंड आ गए। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी एट्टी थाउजेंड। अब देख लो टोटल लगा लो, सिक्सटी और सिक्सटी वन ट्वेंटी और two lakh, two lakh seventy five thousand, two lakh seventy five thousand तो मेरे पास आ गए।
टू लाख ही आए क्या? वन ट्वेंटी और हाँ two lakh seventy five thousand. तो यहाँ से मैंने क्या गड़बड़ करी है, फोर्टी फाइव था ना, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी। एक मिनट, ये वैलिड वोट्स हैं या कास्टेड वोट्स हैं? टोटल वैलिड वोट्स हैं, मैंने गिन किसको लिया, कास्टेड को, वैलिड है ये। तो वैलिड को यहाँ से गिन लेते हैं, फोर्टी फाइव और फिफ्टी और सिक्सटी कितने हो गए, one fifty five, one fifty five और फोर्टी एट कितने हो गए, वन फिफ्टी फाइव और फोर्टी एट हमारे पास हो गए दो लाख तीन हज़ार। ये इस तरीके से आएगा। प्लस हमारे पास ई के अभी वैलिड वोट्स बच रहे हैं, तो ई के मेरे पास वैलिड वोट्स कितने आ गए, two lakh forty eight thousand minus two lakh three thousand, मतलब forty five thousand are valid votes of E. अब हमें वैलिड के रिस्पेक्ट में पी क्यू आर का देख लेते हैं। तो मेरे को पता है यहाँ पे अगर मैं पी के वोट्स देखूँगी तो ये रिस्पेक्ट किसके हैं, वैलिड वोट्स के। वैलिड वोट्स मेरे पास हैं। परसेंट ऑफ वैलिड वोट्स किसका है, पी का। जोन ई के अंदर देखते हैं तो ई के अंदर ब्लू लाइन में देखेंगे तो ये कितना है, टेन परसेंट। ये जोन ई का बना लेते हैं, यहाँ पे टोटल आ जाएगा, फिर कास्टेड आ जाएगा, नॉट कास्टेड आ जाएगा, फिर वैलिड आ जाएगा, फिर इनवैलिड आ जाएगा। तो वैलिड वोट्स मेरे पास है फोर्टी फाइव थाउजेंड। पी के वोट्स देखते हैं अब यहाँ पे टेन परसेंट है, मतलब कितने हो जाएँगे, टेन परसेंट है मतलब कितने हो जाएँगे, टेन परसेंट ही है ना, ट्वेंटी परसेंट है ये, ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा इसका, नौ हज़ार हो जाएगा। पी के वोट्स आ गए। आगे देखो और क्या मैं बोल रखा है, and votes casted to Q in zone E is three thousand more than that of P. Vote casted to Q in zone E, Q को कितने वोट कास्ट हुए, क्यू को कितने वोट कास्ट हुए मतलब क्यू को कितने वोट्स मिले, वो तीन हजार ज्यादा है पी से, मतलब क्यू को कितने वोट्स मिल गए, बारह हजार। और एक्चुअल में परसेंटेज में देखूँ तो क्यू को मिले कितने ई के अंदर, ऑरेंज लाइन, ऑरेंज लाइन किस पे आ रही है, पच्चीस परसेंट पे आ रही है। ऑरेंज लाइन किस पे आ रही है, पच्चीस परसेंट पे आ रही है। तो दैट मीन्स क्यू को पच्चीस परसेंट वोट्स मिले किसका, कास्टेड का, जोन ई के अंदर, विच इज इक्वल टू बारह हजार। तो one by four of casted आ जाएगा।
क्यू को देखो कितने वोट्स मिले हैं, तो यहाँ से देख लेंगे, ये थर्टी है, twenty nine, twenty eight, twenty seven, twenty six, twenty five and twenty four. Twenty four percent of total casted votes. तो twenty four percent of total casted votes in E is equals to बारह हजार। तो ये कितना हो जाएगा, हजार और दो, तो टोटल कास्टेड वोट्स ई के कितने आ गए, पचास हजार। कितने आ गए, पचास हजार। तो यहाँ लिख देते हैं। आगे देखो, अब यहाँ पे देखो वैलिड वोट्स मेरे पास थे फोर्टी फाइव थाउजेंड, जिसमें से नाइन थाउजेंड प्लस ट्वेल्व थाउजेंड मतलब ट्वेंटी वन थाउजेंड ऑलरेडी मिल चुक, मिल चुके हैं पी और क्यू को। तो आर के लिए कितने बचे हैं हमारे पास, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। और आर को परसेंटेज में कितने मिले हैं यहाँ पे, आर को परसेंटेज में कितने मिले हैं, मतलब ये देखना है forty percent of total votes. मैं बोल रही हूँ आर को मिले हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड और ये बोल रहे हैं कि forty percent of total votes मिले हैं आर को, तो टोटल कितने आ जाएंगे इसके, सिक्सटी थाउजेंड। टोटल कितने आ गए, सिक्सटी थाउजेंड, मतलब कास्ट कितने हुए, फिफ्टी थाउजेंड। कास्ट नहीं कितने हुए, टेन थाउजेंड। उसमें से वैलिड थे फाइव थाउजेंड, तो इनवैलिड कितने हो गए, फोर्टी फाइव थाउजेंड वैलिड थे तो इनवैलिड कितने हो गए, फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पे टोटल वोट्स लगा देते हैं साठ हजार। क्लियर। अब ये पी क्यू यहाँ पे बच रहा है और ये क्यू आर का यहाँ पे बच रहा है, तो इसका यार निकाल ही लेते हैं। सबसे पहले ए में पी का निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ए में पी का देखूंगी तो forty percent of total valid votes हैं। टोटल वैलिड वोट्स कितने हैं मेरे पास, फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का फोर्टी परसेंट मतलब कितना हो जाएगा मेरे पास, अठारह हजार। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड था, थर्टी थाउजेंड ऑलरेडी पी और आर में बच चुका है, मतलब बचा कितना, पंद्रह हजार। अब जोन बी का देख लेते हैं। पी का देखेंगे तो क्यू का अपने आप आ जाएगा। पी का देखेंगे बी का, तो ये वाला पोर्शन है, तो यहाँ से this is forty, thirty nine, thirty eight, thirty seven, thirty six and thirty five. तो थर्टी फाइव परसेंट रहा किसका, वैलिड वोट्स का, मतलब फोर्टी एट थाउजेंड का थर्टी फाइव परसेंट। तो इसको फिफ्टी माइनस टू बोल सकते हैं फोर्टी एट को। Thirty five into five is one seventy five और thirty five into two is seventy. तो ये कितना हो जाएगा वन सिक्स एट जीरो, मतलब sixteen thousand eight hundred. Sixteen thousand eight hundred और फिफ्टीन थाउजेंड, मतलब सिक्सटीन और फिफ्टीन हमारे पास कितने हो गए, थर्टी वन। टोटल थे फोर्टी एट, बचा कितना सेवनटीन, और आठ सौ और माइनस कर दो मतलब सोलह दो सौ। अब सिमिलरली जोन डी का निकाल लेते हैं तो हमारे पास सारी की सारी फिगर्स आ जाएंगी।
किसका निकालें? क्यू का निकाल, जो इजी लगेगा वो निकाल लेते हैं। जोन डी का मेरे पास यहाँ पे पी तो ऑलरेडी आया हुआ है, आर मेरे पास बहुत ही अंदर है, क्यू का देख लेते हैं। So this is 20, 21, 22, 23, 24 and 25। कितना है? 25 है। और किसका है क्यू? कास्टेड वोट्स का 25%। तो कास्टेड मेरे पास कितने थे क्यू के यहाँ पे? आ, कौन से जोन में देखा हमने? ए में देखा है ना, तो मेरे पास कास्टेड थे 60,000। वेट फॉर अ सेकेंड, हमें डी में देखना है ना, हाँ तो डी में ही देखा है। डी के कास्टेड कितने हैं? 75,000। तो क्यू के हमने वोट्स देखने हैं, किसका रिस्पेक्ट में है देख लेते हैं, टोटल कास्टेड वोट्स के। तो यहाँ से अगर मैं देखूँ तो दिस इज, बड़े वाले ग्राफ में देखते हैं, ये 20 हो गया, 21, 22, 23 एंड 24। तो 24% किसका हो गया? टोटल कास्टेड वोट्स का। टोटल कास्टेड कितने हैं? 75,000। तो 75,000 का 24%, 25 से काटेंगे तो ये 3,000 आ जाएगा, ये 4 आ जाएगा, फिर ये कितना आ जाएगा? 6। वोट्स कितने आ गए मेरे पास? 18,000। टोटल हो गए 45, होने कितने चाहिए थे? 60, तो बचे कितने? 15,000। तो यहाँ पे मेरे पास पूरा टेबल बन के तैयार हो गया। अब हम लोग इसके फर्दर क्वेश्चंस यहाँ पे कर लेंगे। Find the difference between the maximum votes received by P in any of the 5 zones and minimum votes received by Q in any of the 5 zones. Maximum देखने हैं P के, तो यहाँ से पेन का कलर चेंज करेंगे तभी हमें दिखेगा। मैक्सिमम देखो P के किसमें है? 27,000 है, और मिनिमम देखो Q के कितने हैं? 12,000। तो 27,000 माइनस 12,000 कितने होते हैं हमारे पास? 15,000। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Total valid votes received by R in zone A, D and E together. A, D और ई में आर के देखने हैं, तो आर के देखो ए में 12,000, डी में 15,000, 27,000 हो गए। 27 और 24 हमारे पास कितने हो जाते हैं? 51,000। तो इस, इसके कितने हो गए? 51,000। Are what percent of total valid votes in these zones? Total valid votes का बताना है ए, डी और ई का। वैलिड देख लो 45,000, 60,000 और 45,000, तो 90 प्लस 60 इज 150 इंटू 100। तो यहाँ पे लगभग लगभग अगर अप्रोक्सीमेशन में यूज करूँ तो मेरे पास इसको 50 मान के कितना आता है? 1/3, मतलब 33.3333%। तो 33 के आसपास का आंसर आपके पास 34 है, अप्रोक्सीमेशन यूज करो आपका आंसर फटाफट से निकल जाएगा। आगे देखो, ratio of, uh, total male voters to total female voters in B and D together is three is to two. Total male voters to female voters B और डी के अंदर थ्री इज टू टू है। Out of the total casted votes in B, 50% are male.
50% आर मेल है कास्टेड बी में से, तो बी में हमारे पास कास्ट कितने हुए? 60,000, इसमें से मेल कितने हैं? 30,000, तो बी के मेल मेरे पास कास्ट कितने हुए हैं? 30,000। And vote casted by male voters in zone B is 60% of the male voters in that zone. जितने कास्ट, अ, किए हैं वोट किसने? मेल वोटर्स ने जोन बी, मतलब 30,000 ने, वो किसके बराबर है? 60% of total male voters in that zone. मतलब टोटल मेल वोटर्स कितने हैं? देखो टोटल अलग है, टोटल में से कुछ ने कास्ट किया और कुछ ने कास्ट नहीं किया, तो मेरे पास कास्टेड वाले मेल तो आ गए, मेरे पास टोटल वाले नहीं आए। तो टोटल वाले मेरे पास कितने आ जाएंगे? ये 10,000 हो गया, तो टोटल मेरे पास कितना आ जाएगा? 50,000। ठीक है, और इसने क्या बोला था? टोटल मेल और फीमेल वोटर्स बी और डी के कितने? थ्री इज टू टू, मतलब बी प्लस डी के total male ratio B plus D की टोटल फीमेल, इसका रेशो है थ्री इज टू टू। मेरे पास यहाँ पे बी के टोटल मेल तो आ गए 50,000, लेकिन डी के अभी तक नहीं आए। तो यहाँ से निकाल लेंगे। देखो टोटल मेल वोटर्स और टोटल फीमेल वोटर्स को अगर मैं मिला दूंगी तो मेरे पास टोटल वोटर्स आ जाएंगे। तो अगर मैं देखूं, देखो टोटल वोटर्स किसके? बी और डी के। बी और डी के टोटल वोटर्स कितने हैं? 75,000 और 1,25,000, मतलब मेरे पास टोटल कितने आ गए? 75,000 and 1,25,000 is 2 lakh. 2 lakh में से हमने थ्री इज टू टू कर दिया किसका? मेल का और फीमेल का। डिवाइड कर लो, डिवाइड बाय 5 करोगे, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 40,000। तो मेल की कितनी आ गई? 1,20,000 और फीमेल की कितनी आ गई? 80,000। ठीक है, 1,20,000 टोटल मेल थे और वन, अ, 80,000 टोटल फीमेल थी बी और डी की। यहाँ पे मैंने टोटल मेल बी के निकाले कितने? 50,000, और मैं बोल रही हूँ टोटल कितने हैं? 1,20,000, तो डी के कितने आ जाएंगे? 70,000। और इधर से फीमेल मुझे नहीं पता लग रही, तो फीमेल का देखो मेरे पास बी में से टोटल मेल कितने निकल के आए? 50,000। बी में से टोटल मेल कितने निकल के आए? 50,000। तो टोटल फीमेल कितनी होंगी? टोटल मेरे पास थे 70,000, उसमें से 50,000 मेरे मेल निकल गए, तो फीमेल कितनी निकल जाएंगी? 25,000। प्लस मैं बोल रही हूँ टोटल 80,000 है, तो डी की फीमेल हमारे पास कितनी आ जाएंगी? 55,000। समझ में आ गई? ये बी की, ये डी की, फिर ये बी की, ये डी की। इसने पूछा difference between male and female voters in zone B. Zone B के मेल और फीमेल वोटर का डिफरेंस कितना है? 50,000 माइनस 25,000 इज 25,000।
मेल और फीमेल वोटर्स इन डी का बताना है तो 70,000 माइनस 55,000 इज 15,000। तो देख लो आपको इनमें से कौन सा बड़ा लग रहा है। क्वांटिटी 1 मुझे बड़ी लग रही है क्योंकि 25,000 15,000 से बड़ा होता है, that means C is your answer. If out of total casted votes in zone C male casted votes are 10,000 more than the casted votes of female. सबसे पहले सी के कास्टेड वोट्स देख लेते हैं, हमारे पास कितने हैं, 80,000। तो 80,000 में से उसने बोला है कि जो मेल है और जो फीमेल है उसमें मेल के पास 10,000 ज़्यादा है, तो मैंने 10,000 मेल को दे दिए। 80 में से मैंने 10 ऑलरेडी दे दिए, मेरे पास बचे कितने, 70,000। बाकी को बराबर बराबर बांट दो, ये 35,000 हो गया, ये भी 35,000 हो गया। तो मतलब मेल को कितने मिले, 45,000 और फीमेल को कितने मिले, 35,000। Out of total casted votes by male voters 80% are declared valid. मतलब टोटल मेरे पास कास्टेड आ गए 45,000, इसमें से 80% क्या है, वैलिड है। तो वैलिड मेरे पास है कितने एक्चुअली में, इसको काटो, अ, 9 से चला जाएगा, that means 36,000 are valid votes. किसमें, सी के, मेल के। Then find the ratio of invalid male casted votes to invalid female casted votes in zone C. सबसे पहले देखो वैलिड अगर 36,000 निकल गए तो मेरे पास इनवैलिड कितने हो जाएंगे मेल के, 45,000 माइनस 36,000 इज 9,000। 9,000 निकलेगा तो ठीक है, 9,000 मैं यहाँ लिख देती हूँ रेशो। अब मुझे किसका देखना है, फीमेल का। तो फीमेल के बारे में यहाँ पे देखो, जब मेरे पास मेल की सारी चीजें आ गई वैलिड और इनवैलिड, तो क्या मैं फीमेल की निकाल सकती हूँ? यहाँ पे देखो वैलिड वोट्स मेरे पास सी के थे कितने, 80,000। वैलिड वोट्स थे कितने, 80,000। 80,000 में से मेल के वैलिड कितने हैं, 36,000। तो फीमेल के कित-, अ, मेल के वैलिड कितने हैं हमारे पास, 36,000। तो फीमेल के वैलिड कितने हो जाएंगे मेरे पास, अच्छा मुझे वैलिड देखने थे ना, मैंने कास्टेड उठा लिए शायद। वैलिड कितने हैं, 50,000। तो 50,000 में से 36,000 अगर मेल के हो गए तो फीमेल के कितने बचे, 14,000। अब देखो इनवैलिड मेरे पास टोटल कितने थे, अगर 80,000 में से 50,000 वैलिड हैं तो इनवैलिड कितने हुए मेरे पास, 30,000। 30,000 में से अगर 9,000 किसके हैं, मेल के, तो फीमेल के कितने निकलेंगे, 21,000। अब यहाँ पे मैंने आपको दोनों चीजें तो निकाल के बताई है कि अगर आपको वैलिड निकालना हो तो आप इस तरीके से निकालोगे और इनवैलिड निकालना हो तो इस तरीके से निकालोगे। सिंस उसने पूछा सिर्फ इनवैलिड था तो हम लोग सीधा भी कर सकते थे, बट दोनों एस्पेक्ट्स बताए, अगर दोनों में से कुछ भी आ जाए तो। तो ये हो जाएगा 21,000, तो 1000 से 1000 गया, three is to seven, three के टेबल से काट दिया तो कितना आ गया, three is to seven. Option number B will be your answer. I hope this question is clear.
If the winner among PQR is declared by counting the valid vote casted to them in all the five zones together, तो हमें एवरेज निकालना है किसका, difference between valid vote casted to winner and runner up, मतलब फर्स्ट और सेकंड का क्या निकालना है, डिफरेंस निकालना है। फिर difference between valid vote casted to first runner up and second runner up, मतलब सेकंड और थर्ड का भी क्या निकालना है, हमें डिफरेंस निकालना है, फिर इन दोनों का एवरेज कर देना है। सबसे पहले पी क्यू आर के वोट्स काउंट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा 18,000 प्लस 16,000, 34,000, 34,000 प्लस 16,000 इज 50,000, 50,000 and 45,000 is 36, 50,000 and 36,000 is 86,000, plus हमारे पास 800 का है तो 86,800, 86,800 पी का आ जाएगा, क्यू का फिर आर का, तीनों का देख लेते हैं। क्यू का देखें 15 और 32, 47, 47 और कितना आ गया हमारे पास 30, that mean 77,200। And last 12 and 15 is 27, 27 and 23 is 50, 50 and 24 is 84, 50 या 60, 15 15 30, 30 एंड 30 60, 84। तो फर्स्ट ये आ जाएगा, सेकंड ये आ जाएगा, फिर थर्ड ये आ जाएगा। तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड का डिफरेंस निकालो, कितना आ जाएगा 2800, और फिर सेकंड और थर्ड का निकालेंगे तो 77,200 माइनस कर देंगे, this is 800 and this is 11800, I guess 6800। तो हमारे पास क्या आ गया 2800 प्लस 6800 का क्या करना है, एवरेज निकालना है। एवरेज विल बी, दोनों को डिवाइड बाई 2 कर दो, 1400 प्लस 3200, 1400 और 3200 हमारे पास कितना होता है 4600, 3400, 4800। Option number A is the correct answer. Now this is the second question. Study the radar as shown below. हमें इनकम दे, दे रखी है एक्स और वाई की, और प्रॉफिट परसेंटेज क्या है, income minus expenditure divide by expenditure into 100। Simple graph से देख के करना है। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। Average income of company Y all over the given years is approximately how much percentage more or less than the average income of company X of all the years. तो कब सबसे पहले कंपनी एक्स का देख लेंगे। कंपनी एक्स का देखेंगे तो यहाँ पे ये ऊपर वाला है 140, फिर हमारे पास है, अ, ब्लू लाइन देखनी है ना, 120, 100, then it is 80, no it is 130, फिर आ जाएगा हमारे पास 110 एंड देन आ जाएगा 150। तो टोटल कर लेते हैं 1 2 3 4 5 6, 600 तो यहाँ से हो गया। फिर 50 और 40 90, 90 20 110, 110 और 40 कितना हो जाएगा 150, ये हो जाएगा 750। एक्स का हमारे पास आ गया 750। अब हम देखेंगे वाई का, तो 120 plus 100 is 220 plus 140 is 360 plus 80, 360 के बाद 80, उसके बाद 120 मतलब ये हो जाएगा 200, और फि-, फिर प्लस है कितना 160 मतलब 360, तो 360 प्लस 360 इज 720। उसने बोला है y का x से कितना ज़्यादा है या कम है, तो y हमें दिख रहा है क्या है, कम है, तो ज़्यादा वाले ऑप्शंस को आप पहले ही माइनस कर दो। कम वाले ऑप्शंस रह गए, कितना कम है, 30 कम है, किससे कम है, 750 से कम है, तो ये कितना हो जाएगा वन बाय ट्वेंटी फाइव मतलब 4% less. Option number D is your answer. If profit percentage earned by both the companies in the year 2013 is equal and expenditure of X in 2013 is 10,000, तो profit percentage earned by both the companies 2013 का equal है। उसने profit percentage हमें क्या बताया था, यहाँ पे फॉर्मूला बताया गया था हमें यहाँ पे, income minus expenditure divided by expenditure. तो 2013 में प्रॉफिट परसेंट इक्वल है, मतलब income minus expenditure divided by expenditure of X बराबर income minus expenditure divided by expenditure of Y. And expenditure of X in 2013 is 10,000 more than the expenditure of company Y is in 2013. Then com-, expenditure of company Y 2013 is how much percentage more or less than the expenditure of company 2013. अच्छा, expenditure हमें X का दिया हुआ है 2013 का 10,000, तो X का सबसे पहले दो, 2013 का इनकम कितना है 140, मतलब 1,40,000 माइनस 10,000 डिवाइडेड बाय 10,000 कितना आ जाएगा मेरे पास 1,30,000 डिवाइडेड बाय 10,000, मतलब प्रॉफिट परसेंट मेरे पास क्या आ गया, कितना आ गया 13%। और यहाँ पे हम लोग सिमिलरली Y को रखते हैं, Y की इनकम कितनी थी 1,20,000 minus expenditure divided by expenditure. मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, ये कैंसिल आउट हो गया, कितना बचा 13 expenditure equals to 1,20,000 minus expenditure, मतलब 14 एक्सपेंडिचर कितना हो गया 1,20,000। 14 एक्सपेंडिचर मतलब कितना हो गया 1,20,000। तो एक्सपेंडिचर हमारे पास कितना आ जाएगा यहाँ पे 1,20,000 divided by 14 which is equals to 60,000 divided by 7। तो उसने क्या पूछा है, अप्रॉक्सीमेटली पूछा है कि y का x से कितना कम या ज़्यादा है। X का था 10,000, Y का है 60,000 डिवाइडेड बाय 7। तो अगर हम लोग इसमें अप्रॉक्सीमेशन भी यूज़ करते हैं तो मेरे को पता है ये डेफिनेटली 10,000 से कम ही बनेगा, क्योंकि 70 होता तो 10,000 बनता, मतलब आप मोर वाला ऑप्शन तो यहाँ से काट ही दो।
मोर वाला ऑप्शन गया, अप्रॉक्सीमेशन यूज करो, ये कितना आ जाएगा, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स, फोर्टी सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, फिफ्टी सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन एंड टेन सेवन वन ज़ार सेवन, और ये कितना है टेन थाउजेंड। तो कितना ज़्यादा या कम है, तो eighty five seventy one divided by ten thousand into thousand, मतलब eighty five point seven one percent है। तो सौ परसेंट से कितना कम है, इसको मैंने डिफरेंस से नहीं किया, इसको मैंने ओरिजिनल फिगर से किया है। सौ परसेंट से कितना परसेंट कम है, लगभग मेरे पास फोर्टीन परसेंट कम है, फोर्टीन परसेंट कम है। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर बन जाएगा। Income of Y and income of X in दो हज़ार उन्नीस increases by fifteen percent and thirty two percent. Y की इनकम कितनी है दो हज़ार, ओवर द प्रीवियस ईयर, तो दो हज़ार अठारह की कितनी है वन सिक्सटी, वन सिक्सटी के अंदर फिफ्टीन परसेंट का मुनाफा हो जाएगा, मतलब एक सौ पंद्रह परसेंट। और एक्स की कितनी है किसमें दो हज़ार उन्नीस में वन फिफ्टी, तो मतलब वन फिफ्टी के अंदर कितने परसेंट हो गया वन थर्टी टू परसेंट हो गया। सबसे पहले इसको निकाल लेंगे, तो वन सिक्सटी का फिफ्टीन परसेंट हमारे पास कितना होता है ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा वन एट्टी फोर। और वन फिफ्टी का थर्टी टू परसेंट हमारे पास कितना होता है three two sixteen is forty eight, forty eight होता है तो कितना हो जाएगा one ninety eight. And income of X in दो हज़ार उन्नीस एंड दो हज़ार बीस are in the ratio eight is to nine. तो दो हज़ार उन्नीस की है वन नाइन्टी एट और दो हज़ार बीस की हमें नहीं पता, लेकिन हमें रेशो पता है एट इज टू नाइन। तो एट से इस पे जाएंगे तो ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इस पे जाएंगे तो एट वन ज़ार एट, ग्यारह से नहीं करेंगे, एट टू ज़ार सिक्सटीन, थर्टी एट बचा, फिर कितना हो जाएगा, एक मिनट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, तो one ninety eight divided by eight into nine, ये हमारे पास किसकी होगी दो हज़ार बीस की हो गई। इनकम ऑफ वाई इन दो हज़ार उन्नीस कितनी है one eighty four, income of X in दो हज़ार बीस का कितना परसेंट ज़्यादा या कम है, तो वन एट्टी फोर किसका one ninety eight into nine into eight का कितना परसेंट ज़्यादा या कम है, तो इसको डायरेक्ट मेथड से करेंगे। तो यहाँ से इसको कैंसिल आउट करना पड़ेगा, तो फोर पे जा सकता है, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, थर्टी एट नहीं जाएगा, ये जाएगा नाइन्टी नाइन और ये जाएगा फोर पे, फिर ये इलेवन पे भी नहीं जा सकता, नाइन पे भी नहीं जा सकता, नाइन एंड फोर थ्री से भी नहीं जा सकता, मतलब इसको डायरेक्ट ही करना पड़ेगा। One eighty four into four is, thirty two, three seven thirty six और ninety nine into nine is eight ninety one into hundred. तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि जो x है वो डेफिनेटली y से बड़ा है, तो हमें मतलब y कम हुआ तो हमें मोर वाले ऑप्शंस लेस कर देने चाहिए। अब कितना ज़्यादा है यहाँ से इन दोनों का डिफरेंस देखो कितना ज़्यादा है ये फाइव, and five and one. किससे ज़्यादा है? Eight ninety one into hundred से। अप्रॉक्सीमेशन यूज़ कर लेते हैं। एट को टू पे लेके जाएंगे तो नहीं जाएगा, एट को डेफिनेटली वन पे ही लेके जाना पड़ेगा। तो one five five zero minus eight ninety one nine, कितना बचा ये फोर्टीन फाइव, और फिर कितना बचा seven six, six five nine zero. तो एट एट ज़ार सिक्सटी फोर मतलब एट सेवन पे चला जाएगा, seventeen percent less. Profit percent of Y in 2013 is 20% and profit percent on X in 2017 is 25%. If the profit percent is calculated on income, पहले हम लोगों ने एक्सपेंडिचर पे किया था, अब हमें इनकम पे करना है। मतलब income minus expenditure divided by income equals to 25% Y का, और X का देखें तो income minus expenditure divided by income is one by four, ठीक है। 2013 में Y का कितना है हमारे पास 120, 120 हमारे पास इनकम है, और 2017 में X की इनकम हमारे पास कितनी है 110, 110 minus expenditure divided by 110 equals to one by four. Then this cancel out to 4, expenditure हमारा कितना हो जाएगा 24, 120 माइनस 24 इज 96। और इधर से देख लेते हैं, फोर, फोर से तो नहीं जाएगा, 440 minus 4 expenditure is 110, 4 expenditure कितना आ जाएगा हमारा 330, तो एक्सपेंडिचर आ जाएगा 330 बाई 4, तो 96 रेशो 330 बाई 4। इसको कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री, थ्री से जाएगा 32, 110, इसको उधर ले जाओ, 128 ratio 110, 64 ratio 55। Option number C is your answer. Find the ratio of average of total expenditure of company X in all the given years to total ratio of expenditure of company Y in all the given years. Company X और कंपनी Y का एवरेज टोटल एक्सपेंडिचर निकालना है। तो यहाँ पे ध्यान दो, हमें हमारे पास यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इनकम्स हैं, हमें एक्सपेंडिचर के बारे में यहाँ पे कुछ नहीं पता, एक्सपेंडिचर के बारे में उसने कुछ भी नहीं बताया, ना हमें प्रॉफिट परसेंट के बारे में बताया। तो अगर दोनों एलिमेंट्स यहाँ पे मिसिंग है तो क्या आंसर निकल सकता है? नहीं निकल सकता। Option number E can not be determined आपका आंसर हो जाएगा। So this was all for today. दो, दो हमने डी आईज यहाँ पे कंप्लीट की है। I hope you enjoyed the session. And ये PDF Course है जहाँ से आपको अपनी, अ, पी डी एफ्स को, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है। डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मिलते हैं, डेली के अनलॉक होते हैं day wise all the sections के। 9000 प्लस क्वेश्चंस हैं यहाँ पे of, uh, pre and mains level, सारे के सारे टॉपिक्स के, मतलब चारों सेक्शंस इंक्लूड रहेंगे और इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में ये रहेगा।
अगर PDF course आपके पास Annual Mock Test Package है तो this will amount you to rupees four fifty, और अगर नहीं है आपके पास एनुअल पैकेज तो 500 रुपीज़ का आपको इंडिविजुअली पड़ जाएगा। ये एनुअल पैकेज हमारा 500 रुपीज़ का है जिसमें 1 ईयर की वैलिडिटी रहेगी और सारे के सारे मॉक टेस्ट यहाँ पे इंक्लूड रहेंगे, चाहे फुल लेंथ है, सेक्शनल है या जो भी छोटे-छोटे मॉक टेस्ट या फुल लेंथ के मॉक टेस्ट है, सब इंक्लूड रहेंगे Prelims और Mains दोनों एग्जामिनेशन के लिए, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में। वेबसाइट पे भी एक्सेस कर सकते हो, एप्लीकेशन पे भी कर सकते हो, मतलब पीसी पे भी चल जाएगा और मोबाइल में भी चल जाएगा। All in one mock test हमारा PDF, अ, सीरीज के साथ में चल रहा है, साइमल्टेनियसली चल रहा है, जिसमें 15 मॉक टेस्ट हैं हमारे सारे के सारे एग्जाम्स के, वेदर इट इज़ PO और Clerk for Pre and Mains examination. तो अगर आपने एनुअल पैकेज लिया है तो आपको ऑल इन वन में आपको दिख जाएगा ये ऑल इन वन टैब में। अगर आपके पास एनुअल, एनुअल पैकेज नहीं है तो आपको इसको अलग से परचेज करना पड़ेगा। टेक्निकल सपोर्ट चाहिए तो कोई भी इशू है यहाँ पे मेल कर दो, कुछ पर्सनल क्वेरी है तो मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना। ये हमारे अदर प्लेटफॉर्म्स है, YouTube channel, Telegram channel and website, तो आप तीनों पे जाके हमें फॉलो कर सकते हो। वेबसाइट पे काफ़ी सारा फ्री कंटेंट भी आपको मिल जाएगा, तो एक बार वहाँ पे भी चेकआउट कर लेना। So this was all for today. Till, uh, meet you in the next session. Till then, stay tuned, good luck, stay happy.